नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल iconic India में। और दोस्तों आज की इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है कि एक नया सिक्का भी कीमती हो सकता है। ये जो सिक्के आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, Azadi ka Amrit Mahotsav के सिक्के, इन्हीं के विषय में आज की इस वीडियो में आपसे बात करूंगा और बताऊंगा कि एक पुराना सिक्का भी कॉमन हो सकता है, आराम से मिल सकता है एक पुराना सिक्का भी। वहीं अगर हम देखें तो एक नया सिक्का भी पुराने सिक्के की तुलना में काफ़ी ज़्यादा महंगा, कलेक्टेबल और रेयर हो सकता है। ये जो सिक्के आप देख रहे हैं मेरे हाथ में, ये है 2022 Azadi Amrit Mahotsav के नोएडा मिंट के सिक्के। और ये जो दो रुपये का आप सिक्का देख रहे हैं ना, ये कोई नॉर्मल सिक्का नहीं है, ये सिक्का बड़ा खास सिक्का है, बिल्कुल नया इशू है 2022 का नोएडा मिंट का। यहाँ पर देख सकते हैं डेट है, डेट के नीचे राउंड डॉट मिंट मार्क है नोएडा का, बिल्कुल सेंटर में लिखा है Azadi ka Amrit Mahotsav पिचहत्तरवां seventy fifth year of independence. दो रुपये का सिक्का है, स्टेनलेस स्टील का, ये खास सिक्का है। काफ़ी सारे लोग ये समझते हैं कि जो पुराने सिक्के होते हैं, जो प्राचीन सिक्के होते हैं, सिर्फ वही महंगे होते हैं, बाकी जो नए सिक्के हैं वो बिल्कुल कॉमन होते हैं। तो ऐसा नहीं है। ये मेरे हाथ में आप प्राचीन सिक्के देख रहे हैं और किसी भी कोइन एग्जीबिशन में जाएंगे तो ये सिक्के आपको ईजिली मिल जाएंगे। जैसे मैं आपको एग्जांपल के तौर पर दिखाऊं तो ये कुछ पंच मार्क सिक्के हैं। ये देखें, ऊपर वाला जो पंच मार्क आप देख रहे हैं, ये थ्री ह्यूमन फिगर टाइप का पंच मार्क है। ये पंच मार्क सिक्के आज के समय में भी काफ़ी आसानी से उपलब्ध हैं। किसी भी बड़ी कोइन एग्जीबिशन में आप जाएंगे तो वहाँ पर किसी भी स्टॉल पर आप देखेंगे बहुत सारे जो प्राचीन स्टॉल, एंशंट कोइन के जो स्टॉल लगा कर रखते हैं कलेक्टर्स, डीलर्स, वहाँ पर ये पंच मार्क आपको ईजिली मिल जाएंगे। ये आपको तीन सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये की कीमत में काफ़ी अच्छी कंडीशन के और अलग-अलग तरह के पंचमार्क देखने को मिलेंगे, जिसमें कुछ स्क्वायर भी आते हैं, कुछ इस तरह के भी आते हैं, कुछ इस टाइप के भी आते हैं। पंचमार्क में बहुत अलग-अलग वैरायटी होती है और पंचमार्कों में बहुत सारे ऐसे जनपद के पंचमार्क होते हैं, सोलह महाजनपद होते हैं, जैसे पंचाल जनपद, कुरु जनपद, मत्स्य जनपद, कौशाला जनपद, ऐसे अलग-अलग जनपद है। सोलह महाजनपदों के सिक्कों की मैं एक वीडियो बनाऊंगा। अगर आप इस वीडियो के नीचे काफ़ी सारे कमेंट करेंगे कि आप पंचमार्क में जो सोलह महाजनपद के सिक्के आते हैं उनके बारे में जानकारी दीजिए, तो वो भी मैं आपको जानकारी दे दूंगा। अगर आप मेरी पिछली शुरुआत की वीडियो देखेंगे तो मैंने कम से कम सौ डेढ़ सौ वीडियो एंशिएंट कॉइन की बनाई है।
सौ से ज़्यादा वीडियो मैंने मुगल सिक्कों की बनाई है, अपने कलेक्शन के भी सिक्के दिखाए हैं, तो वो भी आप जाकर देख सकते हैं। तो ये जो कहने का मतलब ये है, ये जो इतने पुराने सिक्के आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, दो ढाई हज़ार साल पुराने सिक्के, ये आज के वक्त भी ईजिली अवेलेबल है। किसी भी कोइन एग्जीबिशन में जाएंगे तो आपको ये तीन सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये की कीमत में ईजिली मिल जाएंगे। तो इतने पुराने होने के बाद भी इनकी उपलब्धता बहुत ज़्यादा है बाज़ार में। वहीं अगर हम एक नया सिक्का देखें, जैसे नए सिक्के आप देख रहे हैं, तो बाज़ार में इनकी डिमांड ज़्यादा है। तो कहने का मतलब ये है कि एक नया सिक्का भी बहुत ज़्यादा कीमती, रेयर और वैल्यूएबल हो सकता है, और एक पुराना सिक्का भी, बहुत पुराना सिक्का भी बिल्कुल नॉर्मल कॉमन सिक्का हो सकता है। अगर आप ब्रिटिश इंडिया के सिक्के देखें तो इतने पुराने होने के बावजूद भी जो ब्रिटिश इंडिया के कॉमन चांदी के जो कॉमन डेट होती है, वो सिक्के चांदी के रेट से सौ डेढ़ सौ रुपये और ऊपर मिल जाते हैं अच्छी कंडीशन में। तो इतने पुराने होने के बावजूद भी आज भी सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ साल पुराने होने के बाद भी आज भी इतने ईजिली अवेलेबल है। ये देखें ना, अट्ठारह सौ पैंतीस का है, किंग विलियम फोर का सिक्का है। तो एक सौ अस्सी नब्बे साल पुराना होने के बावजूद भी आज भी ये सिक्का दो ढाई हज़ार रुपये की कीमत में ईजिली मिल जाता है। वहीं अगर कोई नया सिक्का है, उसकी मिंटेज काफ़ी ज़्यादा लो है या उसमें ऐसी कोई ख़ास बात है जो बाकी सिक्कों से उसको अलग बनाती है, तो आराम से ये इतने पुराने सिक्कों को कीमत में पीछे छोड़ देता है। तो ये जो ब्रिटिश इंडिया के सिक्के देख रहे हैं, ये रेयर नहीं है, ये नॉर्मल डेट है। ये 1840 का सिक्का देखें क्वीन विक्टोरिया का आप, तो ये चौदह पंद्रह सौ रुपये इस तरह की कीमत में आज भी आराम से मिल जाते हैं और एग्जीबिशन में जाएंगे तो आपको बहुत सिक्के देखने को मिलेंगे ये। लेकिन वहीं अगर कोई नया सिक्का है तो वो ईज़िली प्राइस के मामले में इन सिक्कों को पीछे छोड़ देता है, लेकिन उसमें कुछ खास बात होनी चाहिए। अब आप दो रुपये का ये सिक्का देखें, ये है 2022 का सिक्का नोएडा मिंट का Azadi ka Amrit Mahotsav. ध्यान से देखें सिक्के को, जब हम इसको पलटते हैं तो यहाँ पर जो कॉइन की ओवर साइड है, यहाँ पर है अशोक स्तंभ। अशोक स्तंभ के दोनों साइड भारत और इंडिया। अब इसी में मैं आपको एक खास सिक्का दिखाता हूँ जिसके बारे में आपसे बात कर रहा था, क्या नया सिक्का भी एक कलेक्टेबल और वैल्यूएबल हो सकता है, वो ये सिक्का है। तो जब इसको हम पलटते हैं तो देखिए इसमें सिक्स ओ क्लॉक का रोटेशन है, नोएडा मिंट का सिक्का है, काफ़ी ज़्यादा कलेक्टेबल और वैल्यूएबल है। तो इसको इसमें से निकाल लेते हैं और फिर देखते हैं। तो दोनों सिक्कों को एक बार साइड बाय साइड देख लेते हैं। दोनों सेम मिंट के सिक्के हैं, ईयर भी सेम है 2022 नोएडा मिंट। तो जब हम इस सिक्के को पलटते हैं तो इसका अशोक स्तंभ बिल्कुल सीधा है और जब इसका अशोक स्तंभ हम देखते हैं तो ये बिल्कुल उल्टा हो जाता है। तो ये देखिए, ये है सिक्स ओ क्लॉक रोटेशन का सिक्का और ये काफ़ी ज़्यादा कलेक्टेबल है, नए सीरीज़ के सिक्के हैं ये। ये देखें, Azadi ka Amrit Mahotsav नोएडा मिंट का सिक्का है ये।
जब इसको हम पलटते हैं तो इसमें सिक्स ओ क्लॉक का रोटेशन देखने को हमें मिलता है, ये देखें। तो इस रोटेशन की वजह से सिक्के की जो कीमत है वो बढ़ जाती है, क्योंकि ऐसे रोटेशन के सिक्के बाय मिस्टेक मिंट की तरफ से आ जाते हैं, ये सिक्के पैकेटों में आ जाते हैं। बाज़ार में जब खुले सिक्के आते हैं तो हर सिक्के को जो एक सीरियस कलेक्टर होता है, जो एक सीरियस न्यूमिस्मेटिक होता है, वो हर सिक्के को चेक करता है। आम चलन से भी जो भी उनको सिक्के मिलते हैं, हर सिक्के को पलट के देखता है, उसकी एज देखता है, उसका मिंट मार्क चेक करता है, ईयर चेक करता है। तो जो सीरियस कॉइन कलेक्टर होते हैं वो इसी तरह से सिक्कों को, हर सिक्के को चेक करते हैं। कुछ दिन पहले मैंने आपको एक वीडियो बताया था कि मैं बाज़ार में गया था और जो रेन ड्रॉप सीरीज़ के जो पाँच रुपये आते हैं, तो जब मैंने उसको पलट के देखा तो बिल्कुल सिक्स ओ क्लॉक रोटेशन का सिक्का मुझे मिला बाज़ार से। तो ऐसा होता है। अब ये जो सिक्का है ये कम से कम हज़ार से पंद्रह सौ रुपये की कीमत अपने आप में रखता है, इस वजह से क्योंकि इसमें सिक्स ओ क्लॉक का रोटेशन है, नई सीरीज़ का सिक्का है 2022 का नोएडा मिंट का। तो नए सिक्कों की अगर मिंटेज भी लो है तो उस वजह से भी सिक्कों की डिमांड बढ़ जाती है। जैसे ये सिक्का है, इसकी डिमांड जब से इसकी मिंटेज की रिपोर्ट वगैरह सामने आई है तो कलेक्टर्स तब से इसके पीछे भाग रहे हैं सिक्कों के। Azadi ka Amrit Mahotsav 2021 का है नोएडा मिंट का। तो जब से इस सिक्के की जो रिपोर्ट्स वगैरह शेयर होनी शुरू हुई है सोशल मीडिया पे, तो कलेक्टर्स इस सिक्के के पीछे भागने लगे कि सिक्का हमें कलेक्ट करना है, हमें अपने कलेक्शन के लिए चाहिए। तो यही होता है, क्या कोई भी पुराना सिक्का कॉमन हो सकता है और कोई भी एक नया सिक्का कलेक्टेबल और वैल्यूएबल हो सकता है। एग्जाम्पल के तौर पर मैंने आपको समझा दिया है। इसमें पूरा रोटेशन है, सिक्स ओ क्लॉक का रोटेशन है। अगर आपके पास भी बहुत सारे इस तरह के सिक्के हैं Azadi ka Amrit Mahotsav के, दो रुपये के, ज़रूरी नहीं है कि दो रुपये के, और भी सिक्के सिक्स ओ क्लॉक का रोटेशन तो हर सिक्कों में कलेक्टेबल होता है, वैल्यूएबल होता है। लेकिन ऐसी नई सीरीज़ में अगर ये सिक्का मिलता है सिक्स ओ क्लॉक का <clears throat> और यूएनसी कंडीशन का, तो ये सिक्का अपने आप में काफ़ी ज़्यादा खास, रेयर और वैल्यूएबल है। तो दोस्तों आज की ये वीडियो जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट करके बताना, और आप मुझे ये भी बताना कि आपको सर्कुलेशन से क्या कभी ऐसे सिक्स ओ क्लॉक के रोटेशन के सिक्के मिले हैं आम चलन से, या सिक्स ओ क्लॉक के रोटेशन के अलावा आपको आम चलन से कभी कोई रेयर वैल्यूएबल सिक्का मिला है, वो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताना। आप सभी से कमेंट सेक्शन में बात करूंगा, रिप्लाई करूंगा, तो कमेंट करके आप जरूर बताना। दोस्तों आज की इस वीडियो को मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।